तो बच्चों, जैसे आप लोग देख रहे हो उस समय मैंने एक प्रोजेक्ट बना रखा है छोटा सा, थोड़ा सा आपको दूर से दिखाता हूँ। यहाँ पे मैंने electricity के लिए छोटे से दो टर्मिनल बना रखे हैं और इसको मैंने जोड़ रखा है अडाप्टर से, क्योंकि बैटरी हम बार बार खर्च नहीं कर सकते हैं, तो मैंने अडाप्टर का यूज़ किया है। अडाप्टर एक बार ख़रीदिए और फिर बाद में आप बार बार यूज़ कर सकते हैं सालों साल तक, तो आपका बैटरी का जो पैसा है वो बचेगा। दूसरी बात, मैंने एक पंप लगा रखा है छोटा सा, जिसके अंदर एक छोटा सा डीसी मोटर है और इसको मैंने जोड़ रखा है एक होज़ पाइप से, ठीक है। जो पानी ये सक कर कर इस होज़ पाइप में भेजेगा, फिर उसके बाद ये जो आपको दिख रहा है इस समय, ये टरबाइन है, ठीक है, इस टाइप का है। मैंने इसे किसी चीज़ से जोड़ा नहीं क्योंकि फ्रीली है बिल्कुल, ठीक है। आप जैसे चाहो वैसे से कर सकते हो। फिर थोड़ा सा मैंने यहाँ पे सपोर्ट दे रखा है ताकि वो थोड़ा सा प्रेशर उसको मिले और थोड़ा सा काइनेटिक एनर्जी उसकी बढ़ जाए, ठीक है। अभी मैं क्या करता हूँ, मैं इसको ज़रा पावर दे के दिखाता हूँ आपको। ये देखिए, मैंने इसे पावर दे दिया है और देखिए जो आपको सामने दिख रहा है टरबाइन, वो घूमना शुरू हो चुका है। जैसे इस पर पानी का दबाव पड़ रहा है तो उसके जो फ्लैप हैं वो देख रहे हैं, ये है इसके फ्लैप, ये इस तरीके से इस पर पानी पड़ रहा है और ये रोटेट करना शुरू कर रहा है। सेम ऐसे ही hydroelectricity पावर जो जनरेशन होता है वहाँ पे भी यही चीज़ होता है। जब पानी फ्लो से नदियों के द्वारा आता है तो इसी तरीके के छोटे-छोटे टरबाइंस होते हैं जो रोटेट करने शुरू करते हैं और उसके पीछे लगा रहता है, उसी शाफ्ट से जुड़ा रहता है डायनामो, जो कि electricity पैदा करता है। डायनामो और डीसी मोटर में यह फ़र्क होता है कि डायनामो के लिए सिर्फ मैकेनिकल एफर्ट की ज़रूरत होती है पावर जनरेशन में, पर जो डीसी मोटर होता है उसको आपको उसे जनरली पावर देना पड़ता है, जैसे कि तीन वोल्ट, डेढ़ वोल्ट, इस तरीके के पावर देना पड़ता है आपको। इस तरीके के प्रोजेक्ट बच्चों आप अपने घर पे भी बना सकते हो। बहुत ही सिंपल तरीके से बनाया गया है। अभी मैं आपको इसका थोड़ा सा ऊपर का शॉट दिखाता हूँ। ये देखिए, इस तरह टर्मिनल जुड़ा हुआ है और मैं आपको साफ-साफ दिखाऊँ, ये देखिए तार जुड़ा हुआ है, मैंने कुछ अलग से कुछ नहीं किया हुआ है। इस सिंपली मैंने तार को यहाँ पे इससे ज्वाइन कर दिया है मोटर को, ताकि मैं इसको जब चाहूँ तब मैं ऑन ऑफ कर सकता हूँ। छोटा सा की बना रखा है। अब मैं आपको इसके अपोजिट साइड से दिखाता हूँ। अब देखिए बच्चों, इसके अपोजिट साइड में देखिए मैंने क्या फिट कर रखा है। ये एक्चुअली मेरे बेटे का एक टॉय था, जिसमें थोड़ा सा रोटर वगैरह लगा हुआ था, तो वो चीज़ टूट गया था, तो उसके वजह से मैंने इसको यूज़ किया है। मैं बस ये दिखाना चाह रहा हूँ, ये देखिए डायना, ये देखिए किस तरह से रोटेट कर रहा है। ये देखिए ये शाफ्ट जुड़ा हुआ है किससे, ये देखिए आपको दिख रहा होगा, एक ये रॉड है बीच में जो कि हॉलो है, और इसी शाफ्ट को मैं यहाँ डायनामो मोटर से जोड़ दूंगा तो ये रोटेट करना शुरू कर देगा। यानी कि एक सिंपल वे है बिजली को पैदा करने का। तो बच्चों आप लोग को मेरी मेहनत कैसी लगी इस पे ज़रूर कमेंट ज़रूर करिएगा। और अगर आप चाहते हो कि मैं इसके आगे डायनमो लगाकर इसी शाफ्ट से, इस शाफ्ट के ज़रिए डायनमो लगाकर electricity या बल्ब वगैरह कुछ भी जला के दिखाऊंगा आपको, अगर आप इस वीडियो को लाइक करते हो और कम से कम दो लाख लाइक आने चाहिए तब जाके मैं इस पर और काम करूँगा। क्योंकि देखिए आप लोग अगर हमें लाइक करेंगे, शेयर करेंगे, सब्सक्राइब करेंगे ना, तो हमारा मोटिवेशन बहुत मिलता है हमें, ठीक है। तो प्लीज़ याद से सब्सक्राइब ज़रूर करें चैनल को, इस वीडियो को शेयर करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें, ठीक है। और एक चीज़ और बोलना चाहूँगा आप लोग से, माना हमारा चैनल बहुत छोटा है लेकिन हम मेहनत बहुत ज़्यादा कर रहे हैं, और मैं चाहूँगा कि आप पढ़ाई को किस तरीके से, जैसे अभी मैं आपको एक छोटा सा एग्जांपल देता हूँ, यहाँ पे क्या कौन-कौन सी एनर्जी लग रही है, आपको मैं थोड़ा सा एग्जांपल देना चाहूँगा। जैसे अभी ये रोटर जो है वो घूम रहा है, ठीक है, ये जो टरबाइन है वो घूम रहा है। वो क्यों घूम रहा है? क्योंकि इस पर काइनेटिक एनर्जी लग रही है वाटर की, और ये मैकेनिकल एफर्ट दे रहा है, ठीक है। Kinetic energy converted into mechanical energy, और उसको इस काइनेटिक एनर्जी को पैदा करने के लिए यहाँ पे हमने इलेक्ट्रिकल एनर्जी दे रखा है, ठीक है। इस मोटर को हमने पावर दे रखा है जिससे पानी इस होज के थ्रू इस फ्लैप पे गिर रहा है, जिसके वजह से ये घूम रहा है, ठीक है। ये सिंपल वे है किसी चीज़ को समझाने का। तो इसी तरीके से मैं चाहता हूँ एक खेल खेल में ही सही इन वीडियोस को ज़रूर देखें और इसे अपने लाइफ में ज़रूर इम्प्लीमेंट करें। Thank you.